जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे official YouTube channel SK jobs Gyan में। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं हरियाणा पंजाब नेशनल बैंक के द्वारा एक और नई वैकेंसी की डिटेल जारी की गई है। तो दोस्तों इसमें पैंतीस पोस्टें निकाली गई हैं सफाई कर्मी के लिए और इसमें जो आपका आठवीं और दसवीं पास हैं अगर आप, तो आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों ये महिला और पुरुष दोनों के लिए है। तो दोस्तों आगे हम आपको वीडियो में बताएंगे कि इसमें आपको क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दिया गया है और आप इसे कब तक अप्लाई कर सकते हैं और इसमें आपको क्या-क्या करना पड़ेगा और इसमें आपके डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या लगेंगे। तो दोस्तों इन सभी पॉइंट्स के बारे में हम आगे आपको वीडियो में बताने वाले हैं। तो दोस्तों अगर आप हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल sk jobs gyan को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल के आइकन को दबाएं ताकि आगे भी हम आपके लिए ऐसे ही और नई नई वैकेंसीज़ की डिटेल लेकर आ सकें। तो दोस्तों ये मानव संसाधन विकास मंडल कार्यालय गुरुग्राम के द्वारा निकाली गई है। तो दोस्तों इसमें पात्र अभ्यर्थियों से अधीनस्थ स्वर्ग में सफाई कर्मी पदों के लिए आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। तो दोस्तों इसमें जो आपका पोस्ट नेम है वो सफाई कर्मी का है और इसमें जो आपकी एज लिमिट है वो 18 वर्ष से लेकर 24 वर्ष तक होनी चाहिए। तो दोस्तों इसमें अधिकतम दसवीं पास नहीं होना चाहिए, वह न्यूनतम कोई योग्यता नहीं, मतलब अगर आप अनपढ़ हैं तो आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों अब बात करते हैं आयु सीमा की। तो दोस्तों इसमें जो आ, आपकी आयु सीमा है वो एक एक दो हज़ार इक्कीस तक काउंट की जाएगी और इसमें जो आपकी अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति है उनको पाँच साल की छूट दी जाएगी और वो और जो अजा अजज्जा दिव्यांग अभ्यर्थी हैं उनको पंद्रह साल की छूट दी जाएगी और अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए तीन साल की छूट दी जाएगी। तो दोस्तों इसके बाद आपको अपी वर्ग दिव्यांग है उनको तेरह साल की और दिव्यांग को दस साल की छूट दी जाएगी और जो भूतपूर्व सैनिक हैं उनको तीन साल की छूट दी जाएगी। तो दोस्तों अब बात करते हैं इसकी सैलरी की। तो इसमें जो आपकी सैलरी है वो चौदह हज़ार पाँच सौ से लेकर अट्ठाईस हज़ार एक सौ पैंतालीस रुपये तक आपको दी जाएगी। तो दोस्तों अब बात करते हैं इसमें पोस्टों को आपको कैटेगरी वाइज कैसे कैसे बांटा गया है। तो इसमें जो आपकी कुल पद हैं या रिक्तियां हैं वो पैंतीस हैं, जिसमें अनुसूचित जाति की सात हैं, अन्य पिछड़ा वर्ग की दस हैं, आर्थिक कमज़ोर वर्ग की चार हैं और जनरल की इसमें चौदह वैकेंसीज हैं। तो ये टोटल आपको पैंतीस वैकेंसीज दी गई हैं। तो दोस्तों इसमें आपको बोला गया है कि केवल गुरुग्राम जिले के मूल निवासी अभ्यर्थी ही रिक्ति के लिए आवेदन करेंगे। आवेदन पत्र निम्न प्रारूप पर एवं दस्तावेजों पर छाया प्रति एवं हस्ताक्षरित कर प्रेषित करें। तो दोस्तों ये आपको जो है इसमें एक फॉर्मेट दिया गया है जिसमें आपका क्रमांक संख्या विवरण दी गई है। यहाँ पर आपने फ़ोटो लगाना है। इसके बाद आपका अभ्यर्थी का पूरा नाम आ जाएगा, जन्म तिथि, मोबाइल नंबर, आपका लिंग मेल है या फीमेल, पिता या पति का नाम, स्थायी पता। इसके बाद आपकी अगर शैक्षणिक योग्यता निम्न में से चुने, इसमें आपको तीन दिए गए हैं तो आप इनमें से सिलेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों इसके बाद अगर आपके पास पैन कार्ड है वो भी आप यहाँ पर लिख सकते हो। इसके बाद आपकी अगर श्रेणी है एस सी, एस टी या ओ बी सी, वो आप जो है यहाँ पर लिख सकते हैं। और उसका जो आपका डॉक्यूमेंट है या आपका जो सर्टिफिकेट है वो एक साल से पुराना नहीं होना चाहिए। तो दोस्तों इसके बाद आप यहाँ पर अपना आधार कार्ड नंबर लिखोगे और पिछली सेवा अगर आप कहीं पर जॉब कर रहे हैं तो वो आपने यहाँ पर लिखना है। और इसके बाद रोजगार कार्यालय एवं जिला सैनिक कल्याण बोर्ड पंजीकरण संख्या प्रमाण सहित अगर है तो वो भी आप यहाँ पर लिख सकते हो। तो दोस्तों इसके बाद जो आपका आवेदन का मतलब जो आपका आवेदित लिफाफा होगा उसके ऊपर आपने आवेदक का नाम, पता, मोबाइल नंबर, वर्ग, श्रेणी और सफाई कर्मी पद पर भर्ती हेतु आवेदन वो आपको उसके ऊपर लिखना पड़ेगा। और इसके बाद आवेदन पत्र पूर्ण रूप से भरा हुआ वह आवेदन पत्र के नीचे पूर्ण हस्ताक्षर, नाम, तिथि लिखें। आवेदन पत्र के साथ निम्नलिखित दस्तावेज आपको लगाने पड़ेंगे, जिसमें आपका आधार कार्ड आ जाएगा, शैक्षणिक योग्यता संबंधित दस्तावेज, मूल निवासी प्रमाण पत्र और आपका जाति प्रमाण पत्र भी साथ में लगेगा। तो दोस्तों इसके बाद ये जो आपका सारा डॉक्यूमेंट है और ये आपने एक लिफाफा तैयार करना है जिसे 15 अप्रैल 2021 से पहले पहले आपने इनके ऑफिस पर सेंड करना है। आप इसे रजिस्टर्ड पोस्ट के ज़रिए या फिर आप इसे जो है स्पीड पोस्ट के ज़रिए भी सेंड कर सकते हैं। तो दोस्तों अब अगर आपने इसका लिफाफा जहां पर सेंड करना है उसका एड्रेस है मानव संसाधन विकास विभाग, मंडल कार्यालय, गुरुग्राम, हरियाणा, भूतल प्लाट नंबर पाँच, इंडस्ट्रियल एरिया, सेक्टर बत्तीस, गुरुग्राम बारह बीस जीरो एक पर आपने जो है इसे सेंड करना है। तो दोस्तों अगर आपकी इसके बारे में कोई क्वारी है तो आप हमारे वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर हमसे पूछ सकते हैं। और दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड कमेंट ज़रूर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।